ठीक बच्चों, अच्छे से पढ़ना है तो बिल्कुल जहां भी आपका दिमाग हो बुला लीजिए उसको। क्या करिए, खुले मन से खुले दिमाग से पढ़ेंगे। जब यहां खाली रखेंगे तो चीजें जाएंगी, जाएंगी ना, जब चीजें वैकेंट रहेंगी तभी तो घुसेगा। ध्यान से देखो, pressure जल्दीबाजी में या छोटी क्लास या बड़ी क्लास जब भी बात करते हैं, जल्दीबाजी में हम लोग बोल देते हैं फोर्स अपॉन एरिया, मगर हम फोर्स को समझ नहीं पाते। फोर्स तो बहुत टाइप का हो सकता है यार, फोर्स तो हो सकता है पैरेलल हो, परपेंडिकुलर हो, किसी एंगल पे लग रहा हो, कोई भी एक्टिविटी हो सकती है। बोलो हो सकती है कि नहीं? तो हम बोल देते हैं फोर्स अपॉन एरिया, ये कहना गलत होता है। Pressure फोर्स अपॉन एरिया से नहीं आता है। हाँ, जो pressure होता है वो परपेंडिकुलर यानी कि नॉर्मल फोर्स अपॉन एरिया से होता है। किससे होता है? इतना ही याद रखिए, इसीलिए मैंने नॉर्मल फोर्स पे क्या करा, अंडरलाइन। तो बोलेंगे normal force per unit area known as क्या? pressure. कैसी क्वांटिटी होती है? स्केलर होती है। कैसी होती है? अब बात करते हैं फोर्स के यूनिट न्यूटन, एरिया का यूनिट मीटर स्क्वायर, तो इसकी यूनिट क्या बनेगी? Newton metre square. आते हैं डायमेंशन पे, फोर्स का dimension M L T minus two, area का डायमेंशन एल स्क्वायर, एल से एल क्या हुआ तो कितना हो जाएगा, एल ऊपर आएगा, L minus one T minus two. इतना पहले लिखिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। इस न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम लोग पास्कल बोलते हैं, जिसको हम लोग दिखाते किससे हैं। अभी हम आपको यूनिट कन्वर्जन भी बताएंगे, बाकी अभी सिर्फ धीरे धीरे इंजन गर्म करो। एक क्या देखते हैं, रिमार्क। बहुत बढ़िया, आज का टॉपिक से pressure का रहेगा। किसका रहेगा? pressure. अब एक रिमार्क देखते हैं, ध्यान से समझते हैं और इस चीज को बहुत अच्छे से समझते हैं। pressure is equal to बच्चों क्या है? Force upon area. बोलो सही। देखिए, कभी भी आपने रेगिस्तान में गए होगे या नहीं भी गए तो ये फील कर सकते हो। मान लीजिए यहां ऊंट है, क्या है? ऊंट, कैमल होता है। आप उसके पैर को अगर कभी भी देखेंगे तो उसके पैर का एरिया बहुत बड़ा होता है। मतलब ये होता है कि नहीं होता है? हम रेगिस्तान में घोड़े को नहीं दौड़ाते क्योंकि घोड़े का पैर क्या होता है? छोटा होता है, मतलब इन the sense area कम होता है। क्या हो जाएगा इसका एरिया? क्या होगा? ज्यादा होता है। इसका एरिया क्या है? अब pressure इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या दिख रहा है? एरिया ज्यादा तो pressure क्या होगा? कम। बोलो सही है कि नहीं? एरिया ज्यादा तो pressure क्या कंफर्म है। घोड़ा क्यों नहीं लिए? pressure pressure ज्यादा लगेगा। बोलो सही है कि नहीं? आपने कभी भी ये देखा होगा आप मान लो कोई फ्रूट काटते हो, मान लो कोई आपने चाकू लिया, ऐसे लिया चाकू, ऐसे होती है चाकू, ऐसे काटते हैं, बोलो सही। चाकू का जो एरिया होता है ये जितना पतला होगा कट कटेगा, जितना कम एरिया होगा उतना ही ज्यादा क्या एग्जर्ट करेगा pressure, और वो क्या होगा खट से, बोलो सही है कि नहीं? और जितना ज्यादा एरिया होगा उतना क्या कम pressure लगेगा, तो वो कटेगा भी, कटेगा मतलब जो भी है, नहीं कटेगा नहीं कटेगा देखा जाएगा। मगर इसीलिए आप कभी भी देखेंगे जो शेफ लोग रहते हैं उनका जो चाकू होता है बड़ा फाइन होता है कि नहीं, खट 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 खट, क्योंकि एरिया कम होगा। बोलो सही है कि नहीं? इतना चीज समझते हो आप। एक चीज को कभी फील करिए, आप दिन भर सीधे ऐसे पैर पे खड़े होते हैं, ऐसे खड़े होते हैं, एरिया बड़ा होता है, pressure क्या लगेगा। आप दिन भर एक काम करिए, अंगूठे पे खड़े होइए, दिन भर ऐसे खड़े होइए, एरिया आपने क्या किया तो pressure क्या हो गया, तो दर्द महसूस होता है। क्या होता है? दर्द महसूस होता है कि नहीं? अंगूठे पे खड़े हो गए तो आपने जो सरफेस एरिया था उसको कम करके एक अंगूठे का कांटेक्ट बना दिया, बस थोड़ा सा बना दिया, तो एरिया क्या कर दिया कम, pressure क्या हो गया। समझ गए कि नहीं? इस pressure ज्यादा और कम का फिनोमेना समझ में आया कि नहीं आया? तो जब भी हमको ज्यादा pressure की महसूस होता है, ज्यादा, जैसे एक एग्जाम्पल होता है, आपने खूब किया भी होगा, एक कील होती है, एक क्या है, कील है, या एक खिलवाड़ होता है कि आ, जैसे एक अंडा है, उस पर क्या खड़े हो जाओ, ऐसे टूट जाएगा, टूट जाएगा। पूरा कैरेट अगर ले लें और उसके ऊपर एक कैरेट और रख दें, ठीक, अब आप खड़े हो जाएंगे, क्योंकि एरिया क्या हो गया, pressure क्या हो गया। अब जो अंडे पे pressure लगेगा वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया, वो क्या हो गया, अब क्या हो गया, pressure क्या हो गया, कम। और सिंगल अंडा था तो एरिया कम था, pressure क्या, बाकी तो तुम समझ ही रहे हो, बाकी तो तुम, एक कील है तो ये नोक है, ये क्या है। और कहीं अगर बात किया जाए ऐसा है, बोलो सही है। जादूगर क्या करते हैं, कभी देखा होगा जादूगर, कभी कह दो आओ घर एक कील पे बैठाते हैं, आओ एक कील पे तुमको थोड़ा मजा दिलाते हैं, तो तैयार नहीं होंगे। क्यों? जब ढेर सारी कील होती है तो एरिया क्या हो गया, ज्यादा हो गया, एरिया क्या हो गया, pressure क्या लगेगा, कम। उस पर हम लेटेंगे तो pressure क्या लगेगा, कहो एक कील पे आओ, तो तुमको pressure का फील दिलाते हैं। क्या दिलाते हैं? फील दिलाते हैं। समझ गए कि नहीं? इतना समझ गए पक्का? pressure का कंसेप्ट थोड़ा सा क्लियर हुआ। अब लिखिए pressure in fluid, pressure in fluid. चलो pressure in fluid. और बच्चों ओए, हम लोग कैसा फ्लूइड पढ़ रहे हैं? स्टैटिक। कैसा है? इसको हम लोग बताएं क्या कहते हैं? बुक में लिखा होगा हाइड्रोस्टैटिक। क्या लिखा होता है? हाइड्रोस्टैटिक। दो चैप्टर होते हैं, एक हाइड्रोस्टैटिक और एक हाइड्रोडायनेमिक्स। डायनेमिक्स का मतलब होता है हमारा फ्लूइड क्या कर रहा है? मोशन कर रहा है। क्या कर रहा है? और स्टैटिक का मतलब होता है हमारा फ्लूइड क्या है? रेस्ट। हम क्या पढ़ रहे हैं? हम क्या पढ़ रहे हैं? स्टैटिक। हम ऐसा फ्लूइड पढ़ रहे हैं जिसमें पानी क्या है? दौड़, पक्का। चलो, पानी को दौड़ता नहीं, दौड़ाया जाता है। चलो देखा जाए, फोकस होइए बच्चों। अब देखो ध्यान से, मान लो एक कंटेनर है, एक क्या है, इसमें हमने भर लिया क्या? पानी। क्या भरा? बहुत सही भैया, भर लो पानी। ये हर साल ठंडी के समय में fluid mechanics आता है, हर साल। अब देखो हमको क्या महसूस करना है बच्चों? pressure. क्या महसूस करना है? pressure. ऊपर से खुला। अब ये बताओ इस पूरे कमरे में क्या है? एटमॉस्फेयर है। क्या है? और ये एटमॉस्फेयर हम पे क्या लगा रहा है? pressure. हम महसूस भी करते हैं कि नहीं करते, हमको नहीं समझ में आ रहा, महसूस कर रहे हैं, नहीं करना है? मगर अगर महसूस कराया जाए तब तो बहुत अच्छे से महसूस करोगे। अभी हम कराते हैं प्रैक्टिकल के थ्रू भी, ठीक है। ऊपर से क्या लग रहा होगा? Atmospheric pressure. बोलो सही है कि नहीं? किसी कोई दिक्कत? ठीक है। अब देखो ध्यान से, मान लो हमने एक कंटेनर अज्यूम किया, एक कंटेनर हमने लिया, हम pressure को चेक करने जा रहे हैं, सपोज करो। चाहे तो ये पूरा बड़ा कंटेनर भी अज्यूम कर सकते थे, मगर हम चलो एक छोटे ही से करके दिखा देते हैं। देखो ध्यान से, मान लो बच्चों, फोकस होके देखिएगा, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है? ए, ठीक। या ऐसा समझ लो, आ, तुमको बहुत बढ़िया समझाते हैं, जुगाड़ तो बहुत है समझाने का, और अच्छे से समझाते हैं, ठीक। ये क्या है? पानी है। ये क्या है? पानी। सपोज करो एक सिलेंडर, एक सिलेंडर तैर रहा है। क्या कर रहा है? तैर रहा है। ऐसे कुछ तैर रहा है, ऐसे कुछ, बोलो कोई दिक्कत? एक इमेजिनरी सेंस लो कि ऐसा तैर रहा है, बोलो ठीक। ये क्या है बच्चों? एरिया। ये क्या है? अब देखो ऊपर से एक फोर्स लगेगा by the atmosphere, by the Pressure is equal to क्या होता है? फोर्स इनटू फोर्स अपॉन, तो फोर्स is equal to क्या होगा? Pressure into. अब बताओ यहां पे जो फोर्स लगेगा उस फोर्स को मान लो हम एफ वन नाम दे देते हैं, वो फोर्स कितना लगेगा? ऊपर से कौन सा pressure लग रहा है? पी not, कितने एरिया पे? ए पे। किसी कोई दिक्कत? बोलो सही है। अब ये बताओ इस पूरे का मास, कुछ ना कुछ पानी होगा, मास होगा, पूरा वेट किधर लटकेगा? नीचे। वेट किधर लटकेगा? इतना समझ में आता है? वेट किधर लटकता है? नीचे। वेट तो कभी ऊपर होता है नहीं, नीचे। ठीक, बोलो सही है। नीचे भी क्या है? पानी है। बोलो सही है। पानी भी इस सरफेस पे ऊपर क्या लगाएगा? एक फोर्स। क्या लगाएगा? एक फोर्स। मान लो कितना लगा रहा है? P। कितना लगा रहा है? P। ये फोर्स अगर हम अज्यूम करें तो ये फोर्स कितना हो जाएगा? P into A। मान लो ये एफ टू फोर्स, और एक फोर्स क्या है? एफ थ्री। मतलब कहने का मतलब यह है कि हर तरफ से क्या लगेगा? फोर्स लगेगा। क्या लगेगा? जब हम पानी के अंदर जाएंगे तो हम पे हर तरफ से फोर्स लगेगा, क्योंकि जिस पानी में हम जा रहे हैं वो पानी कैसा है? स्टैटिक। कैसा है? तो हम पे फोर्स क्या लगेगा? हर तरफ, इधर से नीचे से, मतलब हर तरफ से पानी हमको दबाने की कोशिश करेगा। अब देखो ध्यान से, ये जो सब ये जो सिलेंडर आपने माना है ये किस अवस्था में है, ये किस सिचुएशन में है? रेस्ट पे। रेस्ट का मतलब ये होता है कि उस पे लगने वाला नेट फोर्स क्या हो। रेस्ट पे का मतलब क्या होता है? उस पे लगने वाला net force, net force, net force अगर जीरो तो कैसे सेंस करोगे? नीचे कितना फोर्स लग रहा है बच्चों? पी not into ए। ऊपर कितना फोर्स लग रहा है? पी इंटू ए। बोलो। और एक नीचे और फोर्स लग रहा है कितना? एम जी। बोलो सही है। हमने आपको न्यूटन्स लॉ में पढ़ाया इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आमना is equal to, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया? क्या पढ़ाया? आमना is equal to. अब ये बताओ, दो फोर्स नीचे की ओर है और एक फोर्स, तो आमना अगर करोगे तो कितना होगा? पी not A plus कितना होगा? M G is equal to, सामना करोगे तो कितना? पी इंटू ए। किसी कोई दिक्कत हो तो बताओ। दो फोर्स किधर लग रहे हैं और एक फोर्स, तो दो फोर्स नीचे खींच रहे हैं और एक फोर्स किधर खींच रहा है, तो नेट फोर्स कब जीरो होगा? ऐसे ही तो जीरो होगा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? अब आगे चलते हैं बच्चों, focus. Mass is equal to क्या होता है? वॉल्यूम इनटू वॉल्यूम क्या होता है? Area into height. मान लो इसकी हाइट कितनी मान लेते हैं? एच। कितनी मान लेते हैं? एच। तो ये एरिया इंटू क्या हो जाएगा? एच। इतने पानी का अगर हम वॉल्यूम निकालेंगे तो यही होगा, एरिया इंटू एच। और डेंसिटी मान लेते हैं कितनी है? डी। तो एम की जगह क्या रख सकते हैं? ए हाइट इंटू डी रख दो बच्चों। P naught A, A into height into D और P into A. ए से ए से ए क्या हुआ? तो P is equal to कितना? जी भी था ना, आखिरी में जी भी था। बोलो सही। ए से ए से ए क्या हुआ, तो क्या बचा? P is equal to बचा क्या? P naught plus H D G. बोलो क्लियर हुआ? तो इसका मतलब अगर हम इस पॉइंट की बात करते हैं, इस पॉइंट की बात करते हैं, इस पॉइंट पे कितना pressure लगेगा? P naught plus H D G. पूछो क्यों? एक pressure तो एटमॉस्फेयर धक्का दे रहा है और एक इतना वाटर कॉलम, तो ये कौन सा pressure है? एटमॉस्फेरिक pressure है। कैसा pressure है? Atmospheric pressure. बोलो सही है? जो बाहर से खुला है, ओपन है, तो कौन लगा रहा है? एटमॉस्फेरिक। और एच डी जी क्या है? By the by the liquid column, या बोल सकते हो बाय the liquid, कोई भी वाटर लिक्विड कुछ भी होता। बोलो तो समझ में आया? तो हमें इस पॉइंट पे कितना pressure एक्सर्ट होगा? एक तो एटमॉस्फेयर दबा रहा है और दूसरा ये लिक्विड कॉलम। समझ गए कि नहीं? इतना लिख लो। तो हम अगर इस पॉइंट को P मानते हैं बच्चों, तो इस P point पे pressure कितना हो जाएगा? अगर इस पॉइंट को अगर हम P मान लें तो इस पे कितना pressure हो जाएगा, कितना होगा? P naught plus H D, इतना लिख लीजिएगा। सब लोग एक रिमार्क लिखें, फोकस। सपोज करो वहां तक आ रहा है, हाँ, ये ये जो समझना समझ लो, बस बोलो मत, मन में जो सवाल उठ रहे हैं उठा लो, मगर बोलिए मत, ठीक? ये है, ठीक। सब में जो वाटर कॉलम है वो कितना है? सुनो, ये दिख रहा है, सब में जो पानी भरा है वो क्या है? सेम है। थोड़ा सा कम लग रहा है, एक बाल्टी थोड़ा सा एक मग्गा डाल दे, ठीक। हम इस पॉइंट पे pressure देखेंगे, ए, यहां पे बी, यहां पे सी और यहां पे डी। बच्चों ऊपर से एटमॉस्फेरिक pressure तो लगबे करेगा, एटमॉस्फेरिक pressure लगेगा ही लगेगा, ये तो कंफर्म बात है। एक काम करिए, ध्यान से समझेंगे, यहां पे जो पानी है उसकी डेंसिटी, उसकी डेंसिटी, उसकी डेंसिटी, उसकी डेंसिटी, सबकी डेंसिटी क्या है? क्योंकि पानी तो वही की है। सारा खेल ग्रेविटी अर्थ पे हो रहा है तो सबकी ग्रेविटी भी क्या लगेगी? बोलो सही है कि सब पे ग्रेविटी क्या लगेगी? अगर हम इस पॉइंट तक अगर देखें सबको तो सबकी हाइट भी क्या है, सबकी लेवल क्या है, सबका लेवल क्या है। तो अगर हम ए पे pressure की बात करेंगे तो कितना लगेगा? P naught plus H D, बोलो सही है। अगर हम यहां बात करेंगे बी पे तो कितना होगा? P naught plus H D, H height तक पानी, डेंसिटी डी, ग्रेविटी। इस पे अगर बात करेंगे तो कितना? पी not, पानी कितना भरा है एच हाइट तक, हाइट कितनी एच, पानी की डेंसिटी डी, ग्रेविटी कितनी जी। और अगर हम डी पे बोलेंगे तो हाइट कितना है एच, डेंसिटी डी, ग्रेविटी। इससे हमें सीखने को क्या मिल रहा है कि जो pressure by the liquid column होता है वो होता है एच डी जी। तो पानी भरा होता है उसके कारण जो pressure होता है वो कितना होता है। इसका मतलब pressure किस पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि यानी कि लेवल पे। pressure किस पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि डेंसिटी पे। pressure तीसरी चीज किस पे डिपेंड कर रहा है, किस पे? Gravity of planet. किस पे? ग्रेविटी ऑफ, किसी दूसरे प्लैनेट में ले जाएंगे ग्रेविटी बदलेगी तो pressure भी क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। pressure किस पे डिपेंड कर रहा है? लेवल पे, डेंसिटी पे, और बना लीजिएगा। क्या pressure शेप और साइज ऑफ the container पे डिपेंड कर रहा है? नहीं। तो pressure doesn't depend upon shape and size of the container. Pressure shape और साइज पे डिपेंड, बना लीजिएगा। Pressure does not depend upon shape and size of the, तो लिखेंगे क्या? Pressure does not depend on shape and size of the of the क्या भैया, कंटेनर। अब लिखो variation of pressure, variation of pressure at horizontal pipe, at horizontal pipe, ठीक, या एट हॉरिजॉन्टल लेवल लिख लो, ठीक, एक हॉरिजॉन्टल लेवल पे देखते हैं।
या हॉरिजॉन्टली भी लिख सकते हो, जो भी लिखना चाहो लिख लो। देखा जाए, चल भाई फोकस हो, इधर देखो। जैसे मान लो एक कंटेनर लिया और उसमें हमने पानी भरा। बच्चों ये कैसा फ्लूइड है? हाइड्रोस्टैटिक है, मतलब फ्लूइड रुका हुआ है। फ्लूइड क्या है? अब सपोज करो कोई सिलेंड्रिकल शेप का ही मान लो तुम कोई बॉडी ऐसे रखो, या एक काम करो बार बार सिलेंड्रिकल ही क्यों, क्यूब रख दो। क्या रखो? क्यूब रख दो। बोलो सही है? बोलो, फोकस होके देखेंगे ध्यान से। देखो ऐसे होगा, ये ऐसे फ्लूइड बने, जितना बड़ा एरिया उतना बड़ा एरिया ये भी होगा कि नहीं? बोलो सही। सपोज करो बच्चों, सपोज करो कि इधर से P one pressure लग रहा है, इधर लग रहा है, और इधर से कितना pressure लग रहा है? P to. बोलो सही है? इधर से क्या लग रहा है? सही समझ में आया? अगर हम इसको फोर्स के टर्म में कन्वर्ट अगर करें तो फोर्स कितना लगेगा? तो कहोगे सर pressure इनटू एरिया, सही बात है। और इधर से अगर हम फोर्स के टर्म में इसको कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा pressure इनटू एरिया। बोलो सही है? ये जो ब्लॉक है ऐसे रुका हुआ है, जैसे पानी रुका है तो ब्लॉक भी क्या है? पानी रुका है तो ब्लॉक भी क्या है? इसका मतलब ये किसमें है, किस पे है? इसका मतलब नेट फोर्स क्या होगा? नेट फोर्स जीरो का मतलब होता है आमना is equal to area से एरिया क्या हुआ, तो P one is equal to, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब हमें समझने को क्या मिला कि अगर कोई भी कंटेनर है, अगर कोई भी कंटेनर है, मान लो इस लेवल की अगर हम बात करते हैं तो अगर हम देखें इस एंड पे, इस एंड, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे दोनों पे pressure क्या आया और दोनों का लेवल क्या है। इसका मतलब अगर हम कोई भी स्टैटिक फ्लूइड अगर लेते हैं तो स्टैटिक फ्लूइड के किसी भी लेवल पे बात करते हैं, किसी भी, तो pressure क्या होगा? सेम होगा। pressure क्या होगा? बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर हुआ समझ में? पक्का बना लीजिएगा। तो इसका मतलब इस क्यूब को दोनों तरफ से पानी क्या लगा रहा है? बराबर pressure लगा रहा है। क्या लगा रहा है? बना लीजिएगा। अच्छे से आया भैया?